हाई गाईज विल्कम बैक टो मैं ब्लॉग कैसे हैं आम सब आई होब कि अप लोग होंगे घर में सेफ होंगे और हिल्दी होंगे बट मैं बहुत ही जाधा प्रॉब्लम में हूँ क्या हुआ है मेरे साथ हूँ मैं एंड अफ दो ब्लॉग शेयर करेंगी या मीडल अफ दो ब् बढौज रहें साड़ें बारा अं मीसारे बारा बजने के बाद Jude मेरें घर की ठल रहें कियुछ रहें कॉरिंट रहें क्वारिन उल्टाइन आज करने का अब कोई काम करने का मोड़ मेरे नहीं कर रहे हैं क्या का इस जरू करूंगी बट उसके पहले मैं अपना रूटीन आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूं कि मैं आफ्टर नून में क्या करती हूं क्यूंकि अभी 12 से जाधा हो चुके हैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी आज के ब्लॉग में आज मैं कहीं और भी जाने वाली हूं लंच करने तो कहां जाओंगी एंड किसने मुझे बुलाया इस कॉरेंटाइन में अपने घर लंच करने के लिए वह जाने के लिए ब्लॉग को एंड तक देखते रिए साथी काम कर लेती हूं फ्रेश हो लेती हूं नहां लेती हूं साथी साहत अपना रूटीन भी आप लुगों के साथ शेयर कर लेती हूं I hope कि आज का ब्लॉग आप लोगों को अच्चा लगए तो चलिए मैं मिलती हूं आप लिए थोड़ी देर बाद फिलाल में अपना वाला तो इसको तो मैंने सही से अभी फिलाल के लिए जितना हो चका मैंने कर लिया है आप लगों को दिखी रहा होगा इस साइट का मैं कुछ कन नहीं सकती हूँ जहां पे छोड़ा सा स्टील का बालड़ी दिख रहा है क्योंकि वो मेरे मंदिर के लिए सामान रख्तियों में थोड़ा सा ऊपर ता कि उसमें कोई ज्यादा टच ना करे में ज्यादा ट कोशिश करें तो चलिए अभी मेरा किचन में लाइट ओफ इसली अंदेर अंदर है दिख रहा होगा एंड जाड़ उपोचा में बाड़ में लगा रही हूं क्योंकि अभी बहुत ही जादा मेरे हैर्स है ना हालत खराब है उनकी थोड़ी सी मैं उसको पोम कर लेती हूं कल म मैं देखने को मिला था एंड मैंने हैर्स को सुलजाया भी नहीं था तो थोड़ा बहुत मैं इसे सुलजा लेती हूं फिर मैं बागी का काम करती हूं करती हूं यह सारे बालों को सुलजाने में मेरे जान निकलने वाली हैं क्यूंकि बहुत ही जादा टैंगल हो गया है कि अगर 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 तो दो जाने तो पड़ेगा ही तो बात में करने से अच्छा भी कर लोग दड़ तो होना है आप लोगों को पहले में मैस दिखा देती हूं बात में करता है से पूरा दीवार में तेल चिवासा यहां तक चिट गया है यह जो कांटर पूरा पूरा तेल तेल हो चुका है hope you can see and मुझे अभी ये पूरा क्लीन करना है and वो उपर तक भी गया है and ये दीवार में भी ये अच्छा खासा कहर चाया हुआ and let me show you hope you can see इस दीवार में भी छिटका है रूप को मैं दीखाती हूं आप लोगों को ये देखो ये देखो and see कहा कितना उपर तक चिटकाई है तो देखा आप लोगों ने इतना सारा कहर मचा दिया है साथी साथ जो फ्लोर है न उसमें भी तेल चिटका हुआ था पूरा क्यों कल मैंने उसको अच्छे से वाश तो कर लिया है and आज फिर भी मुझे साबून के पाने से वाश करना है क्योंकि तेल तेल बहुत ज़्यादा ओईली ओईली हो रहा है and वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है यहां से पूरा यहां एरिया तक चिटका हुआ था and पूरा हातों में चिटका हुआ था जैसे कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया बट ठीका कर सकते हैं मेरे नसीवी कल बहुत ज़्यादा खराब था इसलिए मैं ब्लॉगिंग कल पहले ही मैंने ब्लॉगिंग करना बंद कर दिया था वीडियो एडिक कर रही थी फिर शाम को मैं बना रही थी यह सब तो हुआ मेरे साथ यह तो यह जो क्लिक हैं मैं पहले शूट कर लेती हूं क्योंकि वह सब मझे क्ली करना है फिर मझे नहाना है और क्या हुआ इन डिटेल्स में वह आपको लंच करने के बाद ही मैं आप लगों को बताऊंगी तो यह क्लिक पहले एड़ कर रही हूं ओके करना है कर दो कि आपको बताब है इन अवद्व मेंगार हुआ है मुझा प्राइब करेंगे करेंगे आज के ब्लाग में शेयर करूंगी क्योंकि ब्लाग होने वाला है बहुत ही जाधा लेंदे तो मैं ब्लाग लेंदे नहीं करूंगी and sorry for the bad light तो मिलती हूँ आप लोगों को पूरा क्लीनिंग के बाद मेरा तो प्लैनिंग था कि मैं आप लोगों कसे आराम से बैट के बात करूं and क्या हुआ था मेरे साथ वो शेयर करूं बट ऐसा हो नहीं पाया because of some reason मैं वीडियो को shoot नहीं कर पाई जिसके वज़े मुझे voice over करना पढ़ रहा and मैं इसी वीडियो में आप लोगों के साथ share कर देती हूँ कि मेरे साथ हुआ क्या है फिलाल कि जैसे आप लोगों को दिख पा रहा है कि मैं जाडू पोचा लगा रही हूँ इवनिंग का snacks बना रही थी and बहुत ही मन कर रहा था मुझे बता से काने का तो इसी लिए मैं सूजी की पूरिया मना रही थी and उसके वज़े से almost मेरा सारा पूरी बनना जो पानी बता से के जो पूरी होते वो बनना हो चुका था but अच्छा नहीं बना था इसलिए मैंने share नहीं किया अगर अच्छा बनता तो मैं zero share करती but that is not the point the point is कि who are you last case 7-8 पूरिया स्थलने बाकी थे and मैं gas के सामने ही खड़ी थी उनको fry कर रही थी and अच्छानक से मेरी 2-3 पूरिया blast हो गई and blast होने के बाद आपको मैंने mess तो दिखाई दिया पूरा kitchen में मेरा oil spread हो गया, split हो गया and उसके वज़े share थोड़े बहुत oil मैरे hands पे किरे, face पे किरे जिसको मैंने आप लोगों के साथ share किया कि कैसा दाग हो गया है पूरा face में मेरे and उसमें से पानी भी निकल रहा वो भी मैं आप लोगों को share करूंगी थोड़ी देर बाद and हुआ ये मेरे साथ I'm so scared कि अच्छा हुआ कि मेरे पूरे face में नहीं आया नहीं तो मैं और आप लोगों के साथ कभी बात नहीं कर सकती थी तो पता चली गया ना कि कल इवनिंग को मेरे साथ क्या horrible tragedy हुई तो जाड़ो पोच्छा लगाने के बाद मैं नहाने चले गए थे नहा के आख के आप लोगों के साथ मैं फिर से continue कर रही हूँ ब्लॉक को अब भी थोड़ा सा मैं skincare करने वाली हूँ और आप देख सकते हो यहां यहां पुरा दाग हो गया है तो सबसे पहले मैं helps goodness का orange detoxifying face jelly उस कर रही हूँ यह बहुत अच्छा है face के लिए और मेरे pimples के marks को यह बहुत हद तक disappear कर दिया है तो मैं सोच रही हूँ यह सिरे दाग जो हो गया है मेरे face में उसे पही remove करने में help करेगा तो इसलिए मैंने अच्छा खासा amount of लगा लिया है तो इसके बाद आज मेरे face बहुत ही जादा dull लग रहा था and जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था मेरा आज lunch invitation है तो उसके वज़े से मैं थोड़ा सा अच्छा लिखने के लिए काजल अप्लाई कर रही हूँ और बिंदी अप्लाई की and मेरा हो गया skincare complete देन उसके बाद मैंने यहाँ पर दिया बत्ती भी कर लिया है जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ यह है मेरा चोट समंदिर I hope कि आप लोगों को अच्छा लग रहा हो देन मैं आच्छुकी हूँ अपना dress change करने के लिए क्योंकि जो dress मैंने पहना था वो पहन के तो मैं जान नहीं सकती हूँ तो मैंने यह वाला dress carry किया है जो key frog type का है और गर्मियों में यह बहुत ही अच्छा है और उसके बाद मैं थोड़ा सा ready होने के लिए अनबालों को फिर से comb करने के लिए आचुकी हूँ थोड़ा सा hairstyle कर लूँगी हलके फुलके से तो hairstyle के लिए मैं ऐसे वाला form यूज कर रही हूँ तो आप वीडियो में देख लो मैं अलग से क्या explain करूँ आप लोगों को तो एक छोटा सा clutcher लेके मैं थोड़ा सा हलका puff बना के अपने upper hairs को tie कर लूँगी जैसे कि आप लोगों को दीख रहा है देन उसके बाद जो leftover hairs होगा मेरा उसको मैं अच्छे से हातों में लेके उसको उपर की तरफ बन बना लूँगी क्योंकि अभी गर्मी का मौसम है बालों को छोड़ना मतलब बहुत ही जादा hectic काम तो ऐसा नहीं करना चाहती थी इसलिए सारे बालों को मैंने एक बड़ा क्लाचर से बंड बना लिया उपर की तरफ एंड थोड़ा सा फेस को शेप देने के लिए मैं साइड से hairs निकाल दे रही हूं ताकि थोड़ा बहुत अच्छा लगे एंड मेकप तो करना है ने क्योंकि लच इंविटेशन में जाना है और कहा जाना है वह आप लोगों को दे देख सकते हों यहाँ पर एकित्त्ता जादा खराब लगर रहा है है इसी यह देख्के मेरा हालत बहुत जादा खराब को गया था कि मेरे फेस को हुआ क्या ऐसे ही मुझे दाग से बहुत जादा डर लगता हैुपर से तक बड़ा मार्क हो गया पता ने कब तक किये जाने वाला है तो चलिए रेडी हो चुके है अब लंच के लिए निकलते हैं मार्क्स लगाओ कितने दीना वाद में निकल रही हो ला मार्क्स लगाओ पको इसको सासी Woah सास लेने जरोड़े हैं तैसे हैं सास लेने जरोड़े हैं तो अझाल दो है सास लीर जरोड़े हैं आम वीर आउट एंड वीर गोइंग फोर आवर लण्च इन्वेटेशन और हमले घस्ष्बंद का वाल तो बग्वास तो आप लोग उने सुने लिया कि हमेंसा उनकी मजाग की सूचती है और सही मैं मैं पहली बार मास्क अप्राइ कर रही हूँ आज 21 दिन है लॉक्डाउन का यस आज है 14 एप्रिल आज मैं ब्लॉग को कर रही हूँ एडिट तो इसलिए मैं 14 एप्रिल तक का मैं 21 दिन मैंने ब्लॉग नहीं पेना था बट बीसवा दिन यस थर्टीन एप्रिल को मैंने मास्क पेना था क्यूंकि मैं पूरा जो लॉक्डाउन पीरियेट था जो घर में ही थी एक भी कदम मैंने बाहर नहीं रखता तो चलिए चलते हैं लंच करने यस अवर डेस्टीनेशन जहां हमें लंच करना है आज के मेनू में है यह आज मैं खाएं चिकेन करी राइस चिकेन कसा बहुत दिनों बाद चिकेन आया था मारे घर में तो इसलिए मदर इनलो बुलाई थी क्योंकि मदर इनलो का हाथ का खाने का मज़ा कुछ और ही होता है और उनका फ्लेवर बहुत ही ज़ादा अमेजिंग होता है इसलिए सब ने उनहीं बोला कि आप ही बनाऊ ने तो मुझे बोला जाता था बनाने के लिए ने तो अलग-अलग बनाया जाता बट ऐसा नहीं हुआ हम लोगों ने एक ही जगह में खाना खाया तो आज हमारे लंची निविटेशन था हमारे ससुराल में तो आई होब कि आप लोग ने इंजॉय किया हुआगा और कैसा लगा आज के ब्लॉग कमेंट करके जरूर बताइएगा यहां पे सबका अलमुस्ट खाना हो चुका था हम लोगी लास्ट में गये थे तो आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा आई होब कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा अगर लगा होगा तो लाइक शेर सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को जरू जाएगा थैंक यू फॉर वाचिंग लव यू आल